Friend welcome back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने मोबाइल पर tata sky एप्लीकेशन यूज करते हैं और tata sky एप्लीकेशन पर आपके फैमिली मेंबर पूरा दिन उसमें कुछ ना कुछ मॉडिफाई करते रहते हैं, तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने tata sky मोबाइल एप्लीकेशन को हाइड कैसे करेंगे। tata sky का मोबाइल एप्लीकेशन हाइड करना बहुत ही आसान होता है, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। tata sky मोबाइल एप्लीकेशन को हाइड करने के लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पर जाना है। मोबाइल की सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिल जाती है। आपको थोड़ा सा जाना है नीचे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले का। आपको डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा जाएंगे नीचे, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है होम स्क्रीन का। आपको सिंपली से होम स्क्रीन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप होम स्क्रीन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की होम स्क्रीन की बहुत सारी सेटिंग देखने को मिल जाएगी। आपको सबसे नीचे जाना है, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है हाइड ऐप्स का। यहाँ पर इस फोल्डर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल की जितनी भी एप्लीकेशन है सारी ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा जाना है नीचे, यहाँ पर आपको देखना है कि आपका tata sky का मोबाइल एप्लीकेशन कहाँ पर है। ये रहा आपका tata sky का मोबाइल एप्लीकेशन। आपको सिंपली फिर tata sky मोबाइल एप्लीकेशन ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, देख सकते हैं ऊपर आपका हेडन एप्लीकेशन पर tata sky का मोबाइल एप्लीकेशन आ चुका है। इसके बाद नीचे आपको डन का ऑप्शन मिलेगा, आप डन में क्लिक करेंगे, बैक होके अपने होम स्क्रीन पर जाएंगे, देख सकते हैं यहाँ से आपका tata sky का मोबाइल एप्लीकेशन हाइड हो चुका है। हाइड होने के बाद आपको सिंपली अगर अनहाइड करना है, फिर आप अपने मोबाइल की सेटिंग पर वहीं जाएंगे, होम स्क्रीन पर, डिस्प्ले पर और हाइड ऐप्स पर जाकर अपने tata sky एप्लीकेशन को अनटिक कर देंगे और डन में क्लिक करेंगे तो आपका tata sky बाहर आ जाएगा। तो ऐसे ही आपको अपने मोबाइल से tata sky एप्लीकेशन को हाइड करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.